दोस्तों नमस्कार, Sir Kailash Vishwakarma YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं और मैं बात करूंगा आज महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों की, जिसमें आप जानते हैं कि हमने जेल प्रहरी से संबंधित जो प्रश्नावली आपको हल करा रहे हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन की जो विगत वर्षों में आए हुए प्रश्न हैं उनके विषय में। तो ये लीजिए, आज हिंदी के सब्जेक्ट के जो 20 क्वेश्चन आए हुए थे उन पर हम बात करेंगे और इनमें यदि आपको कंफ्यूजन है तो और हमें comment बॉक्स में बताएं, जिससे कि हम इनके वीडियो भी बनाकर आपको देंगे। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, अत्यधिक के लिए सही संधि विच्छेद चुनिए। आपको सही संधि विच्छेद चुनना है। अतिधन अधिक, अतिधन अधिक, अत्याधन अधिक और अतिधन अधिक। और सही इसका जवाब हो जाएगा हमारा अतिधन अधिक, तो ये बन जाएगा अत्याधिक, ये सही संधि विच्छेद हो जाएगा अत्यधिक का। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, मंत्रिमंडल शब्द का शुद्ध रूप कौन सा है? मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल या मंत्रिमंडल। तो सही जवाब हो जाएगा मंत्रिमंडल। जो पहला ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मंत्रिमंडल। मात्रा छोटी हो जाएगी, बड़ी की जगह है। और इसी प्रकार तीसरा ऑप्शन आप देखिए, यह है संचय के लिए संधि विच्छेद को चुनिए। शन धन चय, दूसरा शम धन चाय, तीसरा शम धन चय और चौथा है शा धन चाय। और सही जवाब हो जाएगा हमारा शम धन चय। जो ऑप्शन है हमारा शम धन चय, तीसरा ऑप्शन ये बिल्कुल सही है और संधि विच्छेद के लिए ये ऑप्शन आपको चुनना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर चौथा देखते हैं हम यहाँ पे, अनूठा छाप, अंगूठा छाप, सॉरी अंगूठा छाप हम कहते हैं ना ऐसे कहावत में, अंगूठा छाप है, मुहावरा है ये, और इसका अर्थ निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा है? मृत्यु निकट आना होता है, निरक्षर होता है, किसी व्यक्ति के ईमान या चरित्र पर संदेह करना होता है या देने से साफ मना कर देना होता है। और अंगूठा छाप का अर्थ आप समझ गए होंगे बिल्कुल, और सही जवाब ये लीजिए स्क्रीन पर जो है निरक्षर, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसी प्रकार पांचवा ऑप्शन देखिए, अकस्मात का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? क्वेश्चन है पांचवा, अकस्मात का हमको शुद्ध रूप बताना। अकस्मात, आकस्मात, अकस्मात, आकाशमात। और इसका सही जवाब जो है स्क्रीन पर अकस्मात। आप देखिए अकस्मात जो पहला ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा हमारा। इसी प्रकार छठवां क्वेश्चन देखिए आप, आग के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए। अग्नि, अनिल और रैन। अग्नि, अनल, त्रियाम, अग्नि, अनल, पावक और तमी, अनल और पावक। देखिए अग्नि के लिए, आग के लिए सही जो हो जाएगा वह तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। पा आग को अग्नि कहते हैं, अनल कहते हैं, पावक कहते हैं। देखिए अग्नि, अनल और त्रियाम नाम नहीं सुना कभी आपने, रैन आपने कभी नाम नहीं सुना होगा और ऐसे ही आपने तमी नाम कभी नहीं सुना होगा। देखिए सही जवाब अग्नि, अनल और पावक जो है तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा हमारा। इसी प्रकार आप देखिए सातवां हमारा क्वेश्चन है आवट। इसमें जो प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? आवट प्रत्यय से बना शब्द आपको बताना है। आवटी है, मिलावट है, आवंटी है या आवटी है। और इसका बिल्कुल सही जवाब क्या हो जाएगा आप समझ गए होंगे, मिल धन आवट और मिलावट जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसमें आवट प्रत्यय लगा हुआ। प्रत्यय क्या है? जो शब्द के पीछे लगकर जो शब्द बनते हैं नए शब्द, उन्हें हम प्रत्यय कहते हैं। यदि आपने इस प्रकार के प्रत्यय और उपसर्ग का वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके हिंदी के सभी वीडियो देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां, कर्कश का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? विलोम शब्द आपको बताना है। मधुर, मधुर, मघुर है पहला, दूसरा मधुर है, तीसरा मधुर है और चौथा माधुर है। और सही जवाब हो जाएगा मधुर। कर्कश का बिल्कुल विलोम शब्द पूछा है और वो हो जाएगा मधुर। इसी प्रकार नौवां ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर कि अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या है? क्या अनोखा है या फिर विलास है, विस्मय है या भयानक है? और सही जवाब हो जाएगा विस्मय, क्योंकि अद्भुत जो है रस, इसका स्थायी भाव विस्मय होता है। इसी प्रकार दसवां देखिए आप, वी उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा होगा? उपसर्ग की बात की जा रही है और उपसर्ग का अर्थ होता है, उपसर्ग आप समझते हैं कि शब्द के शब्दांश के पूर्व में जुड़कर जो नया अर्थ प्रकट करे उसे हम उपसर्ग कहेंगे। तो उपसर्ग वी जो है उसमें वी लगाकर एक नया शब्द बनाना है। तो विराम, कवि, विराम और अभी। और बिल्कुल सही आप पहचाने होंगे, राम में लगा है विराम, विराम यानी आराम करना, रुक जाना, ठहरना। इसी प्रकार आप देखिए ग्यारहवां ऑप्शन है, वेतन के बिना कार्य करने वाला, अर्थात बिना वेतन के काम करने वाले के लिए कौन सा शब्द होगा? बिना वेतन, अवैतनिक, अवेतनिक, अवैतनिक। और सही जवाब हो जाएगा अवैतनिक। दूसरा ऑप्शन जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अवैतनिक।
इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर बारह, नर नारी में निम्न में से कौन सा समास है? अव्ययी भाव है, द्वंद्व समास है, बहुब्रीहि समास है या द्विगु समास है? दो बात की जा रही है यहाँ, दोनों चीज नर और नारी की बात की जा रही है, इसीलिए यहाँ पर बिल्कुल द्वंद्व समास हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब है द्वंद्व समास आपका, क्योंकि यहाँ पर नर और नारी के बीच में भी देखिए यहाँ पे योजक चिन्ह लगा हुआ है और दोनों विपरीत है, नर अलग होता है और नारी अलग होते हैं, इसीलिए यहाँ पे विपरीत निशान बना हुआ है, चिन्ह बना हुआ है। इसी प्रकार हम देखते हैं तेरहवां नंबर का क्वेश्चन, थोड़ा जानने वाला। जो जानने वाला होता है वो थोड़ा जानने वाला, ज़्यादा जानने वाले की बात नहीं हो रही, उसके लिए एक शब्द कौन सा होगा? और अलापज्ञ होगा या फिर अल्पज्ञ होगा या अल्पज्ञ होगा या अल्प बुद्धि होगा। और बिल्कुल सही बात है कि जो थोड़ा जानने वाला होता है उसे हम अल्पज्ञ कहते हैं, अल्प जानने वाला कहते हैं, कम जानने वाला कहते हैं। इसी प्रकार आप देखिए चौदह नंबर का क्वेश्चन है कि हाथों हाथ में कौन सा समास है? हाथों हाथ में कौन सा समास? अव्ययी भाव है, द्वंद्व है, बहुव्रीहि है, तत्पुरुष है। और सही जवाब यहाँ पे हो जाएगा अव्ययी भाव है, जिसका अव्ययी भाव समास जो शब्द अव्यय है वो दोनों हाथों हाथ यानी जुड़ा हुआ है, इसलिए अव्ययी भाव समास है। आप समास की लिस्ट में देख सकते हैं वीडियो हमारा। कर्मठ का निम्न में से कौन सा विलोम शब्द है? आपके यहाँ विलोम शब्द बताना बिल्कुल बहुत ध्यान से देखना है। निताला, निठल्ला, निचला या कर्मठी। और यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा निठल्ला। कर्मठ यानी होता है काम करने वाला, जो व्यक्ति लगातार काम करते रहे उसे हम कर्मठ व्यक्ति कहते हैं। और वह व्यक्ति जो काम बिल्कुल नहीं करता उसे हम क्या कहते हैं? निठल्ला कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह की हम बात करते हैं। बाल बलि सूखी सुखद इह रूखे रुधाम, फेरी डहडी कीजिए सुरस सांची घनश्याम में निम्न में से कौन सा अलंकार है? श्लेष है, यमक है, अनुप्रास है या उपमा अलंकार है। और यहाँ पे आपको अलंकार को पहचानना है और सही है अनुप्रास है। अनुप्रास की विशेषता जो है उसकी भी हम बात करते हैं। अनुप्रास अलंकार में क्या होता है? अनु यानी पीछे चलने वाला। और यहाँ पे देखिए आप जो शब्द हैं उनके सुर सांची, ये जो शब्द है शा शा की आवृत्ति हो रही है यहाँ पे, इसलिए ये अनुप्रास। यहाँ पे देखिए बा और बा की आवृत्ति हो रही है, फिर सा और शा की आवृत्ति हो रही है, आवृत्ति होती है। पीछे पीछे चलने वाले शब्द जहाँ होते हैं वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, राधा के वर वन सुनी चोनी चकित शुभाय, दाख दुखी मिश्री मुरी सुधा रही सकुचाय में कौन सा अलंकार होता है? श्लेष, यमक, अनुप्रास और उप और उपमा और सही जवाब हो जाएगा हमारा अनुप्रास अलंकार यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं राधा के वर वन यानी दो यहाँ पे वाह वाह की आवृत्ति हो गई और यहाँ पे चा चा की आवृत्ति हो गई है। इस प्रकार यहाँ पे देखिए आवृत्ति होने के कारण अनुप्रास है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करेंगे, दुर उपसर्ग से बना शब्द कौन सा है? दुर्भाव, दुर्भाषा, दुर्भाव, दुर्भाव। और सही जवाब हो जाएगा हमारा यहाँ पे दुर्भाव, जो तीसरा ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करेंगे, वरदंत की पंगत कुंदी कली अधराधर पल्लव खोलन की चपला चमकै घन बीच जगह छवि मोतिन माल अमो अमोलन की। निम्न में कौन सा रस है आपको बताना है? भक्ति रस है, वात्सल्य है, श्रृंगार है या फिर शांत रस है? और यहाँ पर देखिए आप बिल्कुल बात जो हो रही वात्सल्य की हो रही है, और वात्सल्य में यहाँ कहा कहा है कि कुंद कली अधराधर पल्लव खोलन की चपला चमके घन बीच जगह छवि मोतिन माल मनो अमोलन की, अर्थात यहाँ पे कृष्ण के विषय में बात की जा रही है। और अधिक हम बात करेंगे वीडियो में। तो बीसवा क्वेश्चन हम लेते हैं, कमल के लिए सही पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। और कमल जो है उसके लिए संजीव, नीरज, सरोज, राजीव, नीरज, सरोध, राजीव, नीरज, सरोज या राजीव, रज और सरोज। और सही जवाब जो हो जाएगा हमारा यहाँ पे राजीव, नीरज और सरोज, यह सही जवाब हो जाएगा तीसरा ऑप्शन। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।